हैप्पी होली गाइस, स्वागत है आप सभी को हमारे चैनल में। I hope आप सब अच्छे होंगे, इस होली मस्त होंगे, खुश होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज की हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा वीडियो है आज ब्लाउज की हाफ कॉलर वाली कटिंग है ये। उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन घंटे को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी हर वीडियो सबसे पहले आपको मिले। मैं ब्लाउज से जुड़ी वीडियो हर रोज़ डालती रहती हूँ यूट्यूब में। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये हमारा मेजरमेंट है। लंबाई है हमारी ब्लाउज की फोर्टीन चौदह इंच है, कमर इकतीस है और चेस्ट चौंतीस है, शोल्डर पंद्रह इंच है। तो इस मेजरमेंट के अकॉर्डिंग हम ब्लाउज की मार्किंग करेंगे। हमारी ब्लाउज की लेंथ है चौदह इंच, तो मैं इसमें एक इंच ऐड करके ले ले रही हूँ पंद्रह इंच सिलाई के लिए। यहाँ से नीचे से मैं दो पॉइंट छोड़ के सीधी लाइन लगा रही हूँ। ये फैब्रिक हमें निकालना होता है क्योंकि यहाँ बराबर लेवल में नहीं होता है। अब ये बराबर पंद्रह इंच हो गया। हमारी कमर है इकतीस इंच, तो इकतीस का हाफ हमारा पौने आठ होगा। एक इंच डॉट के लिए लेंगे, दो इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे मार्जिन के लिए। ऊपर भी चेस्ट के पास भी सेम वैसा ही निशान लगाएंगे। चेस्ट है हमारी चौंतीस, तो चौंतीस का चौथाई होगा साढ़े आठ इंच और दो इंच मार्जिन के लिए रखेंगे। ये तो हो गया। ऊपर का शोल्डर है हमारा पंद्रह इंच, तो पंद्रह का हम हाफ करेंगे साढ़े सात होगा, तो साढ़े सात पर हम निशान लगा लेंगे। और हमारी आर्म होल है साढ़े चौदह, तो उसका हम साढ़े छः इंच पर मैं ले रही हूँ। आप चेस्ट के अकॉर्डिंग निकाल सकते हैं। इसको सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे हम। आर्म होल के पास भी सीधी लाइन लगा लेंगे और जो हमारी फिटिंग है उसे भी हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे, जो मार्जिन का है वहाँ भी। तो अब हम इसमें आर्म होल की गोलाई निकालेंगे। तो यहाँ पर आप ध्यान देगी दे दीजिएगा थोड़ा। दो इंच हमारा यहाँ से जो फैब्रिक है सेम दो इंच ऊपर भी इसी तरह से मार्क करेंगे और इसके कॉर्नर से एक इंच रखेंगे हम। ये कॉलर ब्लाउज है तो इसमें ज़्यादा ऊपर तक नहीं लेंगे हम, इसको थोड़ा डीप करके लेना होता है।
और ऊपर से हमें हाफ इंच डाउन करना है शोल्डर की तरफ से। गले की चौड़ाई लेंगे तीन इंच, शोल्डर हमारा बचेगा साढ़े चार इंच होगा कटिंग होने के बाद। ये गले का मैं दो इंच गहराई ले रही हूँ। यहाँ पर कॉलर लगानी है तो इसे डीप नहीं करेंगे, ओनली मार्क करेंगे, छोटा सा दो पॉइंट का कपड़ा इसको कटिंग करेंगे हम। तो हमारा पूरा मार्किंग कंप्लीट हो गया। अब हम इसको कटिंग करेंगे। जितनी मार्किंग है हमारे उसी तरह से उसके ऊपर से हम कटिंग कर लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल में एक बार चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। बहुत सारी वीडियो जा चुकी है हमारी, blouse design है, स्लीव्स डिज़ाइन है, आप जो भी देखना चाहें हमारे चैनल में सारे अवेलेबल है, मिल जाएंगी आपको। और आगे भी मिलेंगी बहुत सारी ऐसी वीडियोस मैं आगे भी नई नई लेके आने वाली हूँ। तो हमें देखने के लिए हमारे चैनल पर जुड़ जाइए। यहाँ पर छोटा कट लगाएंगे ताकि हमारी जो शोल्डर है वो प्रॉपर दिखाई दे, मालूम हो। अब हम निकालेंगे अपना फ्रंट पार्ट। तो ये हमारा जो फैब्रिक है जो साइड से निकला, इसको हम क्रॉस में फोल्ड करेंगे क्योंकि हमारी जो कस्टमर है उनकी ब्लाउज क्रॉस कटिंग है। यहाँ पर ज़्यादातर लोग क्रॉस ब्लाउज ही पहनते हैं, सादा नहीं बनाया जाता है। तो इस तरह से हम फैब्रिक को तिरछा रख के फ्रंट पार्ट निकालते हैं। बैक पार्ट तो हमारा जैसे फैब्रिक है सीधा वैसे ही निकालेंगे। फ्रंट में बस इस तरह से हम उरेबी कपड़े को रखेंगे। इसकी फिटिंग बहुत ही अच्छी आती है। सेम बनाने का तरीका सादा ब्लाउज जैसा ही रहता है, बट इसकी फिटिंग बहुत ही अच्छी आती है। तो इसको हम सीधे इस तरह से बैक पल्ले को क्रॉस में रखेंगे और जितना हमारा बैक पार्ट में है ये आर्म होल उसे ही सेम निशान लगा लेंगे। यहाँ भी शोल्डर के पास में भी इसी तरह से निशान लगा लेंगे और नीचे से दो इंच छोड़कर मार्क कर लेंगे क्योंकि नीचे बेल्ट लगेगी फ्रंट पार्ट में। तो ये हमारा मार्किंग हो गया। आगे का नेक है हमारा आठ इंच, तो इसको हम इस तरह से तिरछा रखेंगे और आठ इंच पर मार्क कर लेंगे।
और चेस्ट है हमारी तेरह इंच है, तो इसमें भी एक इंच ऐड करके लेंगे हम। चौदह इंच पर निशान लगाएंगे और जिधर से हुक्स लगाते हैं वहाँ से हम पाँच इंच लेंगे इसमें। अब इस लाइन को हम सीधी ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से। ये हमारी लाइन ड्रॉ हो गई। अब हम नेक निकालेंगे। तो ये कॉलर ब्लाउज है, डायरेक्ट कॉलर है इसमें, तो उसके लिए मैं तीन इंच की गहराई लूँगी, प्लस इसमें एक इंच ऐड करूँगी मैं गोलाई देने के लिए, मटके शेप बनाने के लिए। तो ये एक इंच पे मैं बढ़ा के मार्क की हूँ। अब इसको गोलाई में मिलाएंगे अच्छे से। इस तरह से गोलाई देते हुए आराम से अपनी जो शोल्डर की जो हमारी मार्किंग है वहाँ से हम डेढ़ इंच बाहर से मार्क करेंगे, डेढ़ इंच। यही हमारी कॉलर बनेगी। देखिए ये प्रॉपर डेढ़ इंच है। ऊपर से हम चार इंच लेंगे। इसको भी सीधी लाइन लगा लेते हैं पहले, उसके बाद चार इंच नाप के इसको ड्रॉ कर देंगे लाइन। तो ये जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक जो ऊपर की तरफ हम ले रहे हैं चार इंच का और डेढ़ इंच चौड़ाई, चार इंच लंबाई, तो यही हमारी बैक पार्ट में कॉलर बनेगी। और ये जो मैं मार्क कर रही हूँ ये हमारी बकरम की साइज कटिंग होगी। यहाँ पर बकरम लगा के हम नेक फिनिशिंग देंगे। आर्म होल की साइड में हाफ इंच डाउन करेंगे। हर ब्लाउज में ये डाउन किया जाता है फ्रंट पार्ट में, क्योंकि यहाँ पर डॉट आती है। अगर सेम साइज कटिंग कर लेंगे तो डॉट में जाने के बाद फिर ये छोटी हो जाएगी। इस तरह से हाफ इंच डाउन करके लेंगे तो अच्छी फिनिशिंग आती है फिटिंग की। अब हम नीचे से डॉट का मार्किंग कर लेते हैं। फोर डॉट जो हमारा आएगी उसमें ऊपर से चेस्ट निकालेंगे हम दस इंच पर, और बीच की जो हमारी क्रॉस जो लाइन है वहाँ से हम डॉट का पॉइंट निकालेंगे। स्केल की मदद से इस तरह से तिरछी लाइन लगा लेंगे।
उसी तरह से हमारे जो मेन पॉइंट है, जो बीच में मैं छोटा मार्क की हूँ, वहाँ से डेढ़ डेढ़ इंच की गैप रखनी है हमें चारों डॉट में, और उसको स्केल की मदद से सीधे लाइन ड्रॉ कर लेंगे। साइड की हमें तिरछी लगानी है, बीच वाली सीधी लाइन लगानी है हमें। तो ये हमारी लाइन ड्रॉ हो गई। मैं काफ़ी सारे वीडियो में फोर डॉट लगाना, मार्किंग करना, स्टिच करना बताई हूँ। मेरे चैनल पर आप एक बार चेकआउट करेंगे तो आपको सब मिल जाएगा। तो अब हम इसकी कटिंग करते हैं। जिस तरह से मार्किंग हुई है सेम अपने मार्क के ऊपर से कटिंग कर लेंगे। इस पार्ट को हम नहीं निकालेंगे अभी। इसके साइज का हम जब कैनवास निकाल लेंगे बकरम, उसके बाद इसको डायरेक्ट मेन फैब्रिक से सेट करने के टाइम निकालेंगे। तो अभी मैं साइड साइड से ही बस फैब्रिक निकाल रही हूँ इसकी। ये हमारी पट्टी बनेगी। तो ये हमारी पूरी कटिंग हो गई है। ये बैक पार्ट है और ये जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको भी निकाल लेते हैं। अब हम अपने मशीन के ऊपर आ गए हैं। तो हम इसकी अब stitching आपको दिखाएंगे, फुल कॉलर स्टिच करके बताएंगे। साढ़े तीन इंच है हमारा। एक बार फिर से मार्जिन देख लीजिए आप लोग पूरा अच्छे से। डेढ़ इंच की पट्टी रखी हूँ मैं। अब इसके ऊपर हम मेन फैब्रिक अपना सेट करेंगे। ये हमारा मेन फैब्रिक है। तो ये हमारा पूरा सेटअप हो गया। मैंने इसका पफ भी बना लिया, बेल्ट वगैरह पट्टी सारी इसमें अटैच हो चुकी है। तो स्टिच में मैं सिर्फ कॉलर लगाना ही बताऊंगी, ये तो मैं काफ़ी वीडियो डाल चुकी हूँ। अगर आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर एक बार ज़रूर देखिए जाके। कैनवास भी मैंने कटिंग करके सेटअप कर लिया इसका आयरन करके। इसके साइड का जो फैब्रिक है एक्स्ट्रा, उसको हम छोटे-छोटे कट लगा के अच्छे से फोल्डिंग करके सिलाई लगा लेंगे। पहले इसको सिलाई लगा लेंगे तो हम ये बाद में तुरपाई के लिए इजी हो जाता है।
नेक को अच्छे से रेडी करके फिर इसको हम अपने फ्रंट पार्ट की नेक में जॉइंट करेंगे। बीच में भी मैं सिलाई लगा लेती हूँ। ये हमारी सिलाई हो गई। हमारा जितना भी हुक्स का पट्टी का जो साइज़ होता है उतना रख के मार्क कर लेंगे और वहाँ से हम कैनवास रख के अपनी पट्टी की सिलाई लगाएंगे। आराम से एक बराबर रखते हुए जिस तरह से हमारी लाइन है परफेक्ट एकदम लाइन के ऊपर ही सिलाई लगाएंगे। मेन फैब्रिक भी बराबर सेट करते हुए सिलाई लगा लेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कट करके निकाल लेंगे और राउंड वाली पर्सन पर इसको अच्छे से छोटे-छोटे कट लगा लेंगे ताकि हमारी इजीली जो कैनवास है वो उल्टे साइड में पलटी हो जाएगी। तो ये कट लगाना बहुत ज़रूरी होता है। इस तरह से फिनिशिंग इसको फोल्डिंग करते हुए इसमें हम हेमिंग करेंगे, तुरपाई करके इसको सेट करेंगे। ये हमारा दोनों साइड का बकरम रेडी हो गया अटैच होके। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कॉलर के लिए कैसे डायरेक्ट कॉलर हम कैसे बनाते हैं। ये हमारा बैक पार्ट।